अध्याय तीन। प्रियवर, तुम में से अनेकों शिक्षक बनने को उत्सुक ना हो। स्मरण रहे कि हम शिक्षकों का न्याय कठोरतापूर्वक होगा। हम सभी अनेक क्षेत्रों में चूक जाते हैं। परिपक्व है वो जिसके संभाषण में कोई भूल चूक नहीं होती। वो अपने संपूर्ण शरीर पर भी अंकुश लगाने में सक्षम है। घोड़े हमारे संकेतों का पालन करें। इसके लिए हम उनके मुँह में लगाम डाल देते हैं और उसी के द्वारा उनके संपूर्ण शरीर को नियंत्रित करते हैं। जलयानों को ही देख लो। यद्यपि वे विशालकाय होते हैं और प्रचंड वायु प्रवाह से गतिमान होते हैं, तथापि एक छोटी सी पतवार द्वारा चालक की इच्छित दिशा में मोड़े जा सकते हैं। इसी प्रकार जिह्वा भी शरीर का एक लघु अंग है, फिर भी ऊँचे ऊँचे विषयों का दम्भ भरती है। कल्पना करो, एक छोटी सी चिंगारी कैसे एक विशाल वन को स्वाहा कर देती है। जिह्वा भी अग्नि है, संपूर्ण देह में दुर्वृत्ति का भंडार, एक ऐसा अंग जो हमारी संपूर्ण देह को दूषित कर देता है। जिह्वा संपूर्ण जीवन चक्र को विध्वंसक ज्वाला में परिणत कर सकती है तथा स्वयं नारकीय अग्नि से प्रज्वलित हो दहकती रहती है। पशु पक्षी, रेंगते जंतु तथा समुद्री प्राणियों की प्रत्येक प्रजाति वश में की जा सकती है और मानव द्वारा वश में की भी जा चुकी है, किंतु जिह्वा को कोई भी वश में नहीं कर सकता। यह एक अदम्य अनिष्ट है जो घातक हलाहल से छलक रहा है। इसी जिह्वा से हम प्रभु और पिता परमेश्वर की वंदना करते हैं और इसी से हम मनुष्यों को जो परमेश्वर के स्वरूप में सृजे गए हैं शाप भी देते हैं। प्रियवर, एक ही मुख से आशीर्वचन एवं अभिशाप के उद्गार अनुपयुक्त है ये। क्या जल के एक ही उद्गम से कड़वे एवं मीठे दोनों प्रकार के जल प्रवाह संभव हैं? प्रियवर, क्या अंजीर का वृक्ष जैतून अथवा द्राक्षा लता अंजीर उत्पन्न कर सकती है? वैसे ही खारे जल का स्रोत मीठा जल प्रदान नहीं कर सकता। कौन है तुम्हारे मध्य प्रज्ञावान एवं संज्ञावान? वो इसे अपने उत्तम आचरण एवं कृत्यों के द्वारा प्रज्ञाजनित नम्रता में प्रदर्शित करे। यदि तुम्हारा हृदय कटु ईर्ष्या एवं स्वार्थपूर्ण उच्चाकांक्षाओं से भरा हुआ है तो इसका दंभ करते हुए झूठ को सत्य बनाकर प्रस्तुत तो मत करो। ऐसी प्रज्ञा दिव्य नहीं, अपितु पार्थिव, स्वाभाविक एवं पैशाचिक है, क्योंकि जहाँ ईर्ष्या तथा स्वार्थपूर्ण उच्चाकांक्षाओं का अस्तित्व है, वहाँ अव्यवस्था तथा सब प्रकार की दुष्टता व्याप्त है। इसके विपरीत दिव्य प्रज्ञा सर्वप्रथम विशुद्ध और फिर शांतिपरक, सौम्य, विवेकयुक्त, सत्कर्म व दया से ओतप्रोत, निष्पक्ष तथा आडंबरहीन होती है। पुनर्मेल कारक व्यक्ति शांति के बीज के रोपण के द्वारा युक्तता की उपज एकत्र करते हैं।